नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल मस्ती चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं लाया हूँ टेक्नो और सैमसंग कंपनी के 10,000 रुपे से नीचे की रेंज में आने वाले दो बहतरीन 5G स्मार्टफॉन जिसमें पहला स्मार्टफॉन टेक्नो की पॉप सिरीज का टेक्नो पॉप 9 5G और दूसरा सैमसंग गिलेक्सी A सिरीज का A14 5G तो करेंगे इन दोनों की अन्बॉक्सिंग और कंपेरिजन एक साथ देखेंगे कौन सा स्मार्टफॉन आप के लिए रहेगा सबसे बेस्ट फर्स्ट अपॉल हमेशा की तरह प्राइज से सुरुवात करते हैं टेक्नो पॉप 9 5G खाली में लॉंच हुआ है दोस्तो और इसका प्राइज जो है कभी स्टेवल नहीं रहे रहा कभी ये आपको 9,000 रुपे का मिल रहा है कभी 9,000 रुपे का वेस बैरेंट की बात हो रही है दोस्तो तो बैंक ओफर यूज करने के बाद अभी ये स्मार्टफॉन आपको एमेजन पर मिल रहा है 8,499 रुपे का और नॉर्मल आप पर्चिस करोगे विदाउट बैंक ओफर तो 9,000 रुपे में मिल रहा है वही पर जो सैमसंग गिलेक्सी A14 5G है ये काफी महेंगा था जब लाँच हुआ था 15-16,000 रुपे की रेंज का स्मार्टफॉन आज के टाइम आपको मातर 8,999 रुपे में मिल रहा है दोस्तों विदाउट बैंक ओफर यूज किये आप अगर बैंक ओफर यूज करते हो तो उसमें कुछ परसेंट और डिसकाउंट आपको इस पर मिल जाएगा तो आप इनकी बॉक्स पेकिंग पे नजर डालें तो दोनों बॉक्स काफी स्लिम आते हैं लेकिन सैमसंग का काफी ज़्यादा स्लिम है वहीं पर टेक्नो पॉप 9 के बॉक्स में मॉबाइल का डिजाइन नजर आ रहा है यहाँ पर बड़ी बड़ी दो आखें दी गई हैं इसके अलावा 8GB RAM 64GB के स्टोरिज को यहाँ पर मैंसन किया हुआ है मॉडल नेम को मैंसन किया है वहीं पर सैमसंग गेलक्सी एफोटीन 5G का वाइट कलर का बॉक्स मॉबाइल का फ्रेंट और रियल लुक का फोटो देखने को मिल जाता है नीचे सैमसंग की ब्रांडिंग ओपर मॉडल नेम और दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स के बैक साइड में कुछ हाइलाइट फीचर्स को भी मैंसन किया हुआ है टेक्नो पॉप नाइन में 48 मेगा विक्सल का सोनी आइमेक्स 582 का सेंसर कैमरा मिलता है चार साल की लेक फ्री परफॉमेंस देगा ये स्मार्टफोन हाला कि ये तो कहने की बात है दो साल में टेक्नोलोजी कहां का कहां पहुँच जाएगी और सब भूल चुके होंगे कि टेक्नो कंपिनी ने अपने बॉक्स पर ये भी लिखा था 6 एनम का फैवरिकेशन प्रोसेसर का चिप सेट यहां पर मैंसन किया है 120Hz का रिफ्रेश रेट आपको इस फॉन में दिया जा रहा है समसंग के जो हाइलाइट फीचर्स हैं उसमें फुल एजडी फ्लस डिस्प्ले आपको इसमें मिल जाती है साथी 50 मेगा विक्सल रियर फ्रंट कैमरा 13 मेगा विक्सल 5000 इमेज बैटरी 15 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है ये बॉक्स तो चलिए दोस्तों आप फटाफट से अन्बॉक्सिंग करना स्टार्ट करते हैं तब तक आप भी चैनल पर फर्स टाइम बिजिट कर रहे हैं तो ये स्किन है दोस्तों आप इन्हें फोन के बैक साइड में चिपका सकते हैं अगर आपको बैक पैनल पसंद नहीं आ रहा तो कुछ टाइम इन इस्टिकर का यूज कर सकते हैं आप पैक पैनल में दो दिये गए हैं वो भी फिरी मैं यूजर मैनवल और एक 12 मंद का वरंटी कार्ड और अंदर देखने पर हमें मिलता है एक USB केबिल दोस्तों टाइप A to टाइप C लेकिन जो चार्जर अडप्टर है वो कंपनी में नहीं दिया है एक तो इनका प्राइज इस्टेबल नहीं है उपर से चार्जर अडप्टर नहीं दिया गया है और ओर जिनल चार्जर खरीदने में की लेंद और क्वाल्टी तो बढ़िया है लेकिन यहां पर सेमसंग भी पीछे नहीं है कंजूसी करने में सेमसंग ने भी चार्जर अडप्टर नहीं दिया 15 वाट का फास्चार सपोर्ट करता है इनका ये फॉन लेकिन वो अलग से परचिस करना पड़ेगा चलो सेमसंग बड़ा ब्रांड है और प्राइज भी तो इसने सस्ता कर रखा है बाकी यहां पर हम देखें दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट साइट के लुक को तो सबसे पहले साइज देखें हलका सा सेमसंग का स्मार्टफोन बड़ा लग रहा है ड्रॉप नॉज डिस्प्ले के साथ आता है सेमसंग पंचोल डिस्प्ले के साथ आता है टेक्नो और टेक्नो पर एक प्री अप्लाइड स्क्रेच गार्ड भी लगा हुआ है जबकि सेमसंग ने कोई भी प्री तो टेक्नो का स्मार्ट फॉन लग रहा है दोस्तों सैमसंग के मुकाबले यह काफी मोटा और भारी लग रहा है जब कि 5000 mh की ही बैटरी दोनों स्मार्ट फॉन के अंदर लगी है पहले बैक पैनल देख लेते हैं तो प्लास्टिक पॉलिकार्बिनेट बॉड़ी के साथ दोन की गई है फिंगर फिंगर फिंट इतने विजिवल नहीं होते इसके बैक पैनल में तो कुल मिला के अच्छा बैक पैनल दिया गया है कवर लगा के रखना नहीं तो इसक्रेचिस आ सकते हैं कैमरा मैडूल भी काफी यूनिक सा दिया गया दोस्तों बिलकुल आइफॉन से इ कैमरा है उन्हें यहां पर टेक्नो कंपणी ने हटा दिया है और 48 मेगा विक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा को रखा हुआ है यह यहां पर इंफ्राराइट सेंसर को दिया गया है दोस्तों दूसरे लैंस पर बाकी रिंग टाइप में LED फ्लेस लाइट आपको मिल जाती है यह सोपीज बनाया गया है लेंस पर आपको एक रिंग टाइप की देखने को मिलेगी जो कि लेंस को और अट्रेक्टिब बना रही है दोस्तों और कुछ हद तक सेब टिवी प्रोवाइट करेगी वहीं पर जो सैमसंग है इसमें आपको रिजिस यह आप यहाँ पर फील कर रहे होंगे साउंड सुनके तो पूरा खुरदूरा टाइप का है इसका बैक पैनल और अच्छा लग रहा है दोस्तों लाइट का रिफलेक्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी कमाल का लग रहा है नीचे सैमसंग की ब्रांडिंग की गई है विल्कुल फ्लैड वैक फैनल और तीन कैमरा लेंस बराबर साइज के एक लेंस में एक लाइन में आपको दिये गए हैं और लेंस हलके से उठे हो हैं लेकिन लेंस पर आपको 70 ring भी दी गई एक चोटी सी तो यहां main primary camera है 50 Megavixel का, 2 Megavixel का micro sensor, 2 Megavixel का depth sensor camera with LED flashlight, और फ्रेंट में Tecno only 8 Megavixel का selfie camera दे रहा है, जब कि Samsung आपको 13 Megavixel का selfie camera दे रहा है, दोनों smartphone boxy type के, जिनकी चारो corner तो rounded है, और side panel Tecno का तो बिल्कुल flat है, लेकिन Samsung का आपको अलका सा round shape में देखने को मिलेगा, यहां पर पूरी feel हो रही है और right side में दोनों smartphone की power on की, यहीं पर दोनों smartphone finger pin sensor भी दे रहे हैं plus volume rockers, उपर की side, secondary mic noise cancellation के लिए दिया गया है Samsung में और Tecno ने यहां पर उपर speaker left side में है दोनों की sim tray और bottom side में दोनों के 3.5 mm के audio jack, primary mic charging jack और speaker grill दिये गए हैं दोनों smartphone already booted हैं और इनकी जो brightness है इसे भी हमने 100% करके रखा हुआ है अब आप करीब से दोनों की display को देखिए तो colors और brightness दोनों smartphone में ठीक टाक मिल जाती है even यहां पर colorful display आपको Samsung की ज़्यादा लग रही होगी और यहां पर जो edge और bezels हैं वो ज़्यादा मोटे आपको Samsung के देखने को मिलते हैं यह Samsung में काफी मोटे मोटे bezels दे दी हैं और नीचे जो chin है वो और भी ज़्यादा मोटी है टेकनो के सामने तो थोड़ा कम किया जाता तो फोन का लुक और बैठर लगता इसके अलावा इसक्रॉल अप करते ही फोन में मौझूद सभी application हमें यहां पर नजर आती है Samsung में आपको कुछ एक प्रिंस्टॉल application नजर आ रही होगी चाओ तो आप इन्हें अनिस्टॉल कर सकते हैं लेकिन जो टेकनो है इसने तो काफी सारे ब्लूट वेर application भी भरके दिये हो है जो की अनिस्टॉल तक नहीं होते हाला कि आप इन्हें disable जरूर कर सकते हैं इसके अलावा ज्यादा smooth और fast touch आपको मिलेगा टेकनो का दोस्तो 120Hz का refresh rate दिया गया है और सैमसंग में 90Hz का ही refresh rate आपको दिया गया है और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफॉन की डिस्पले की तो 6.67 इंच की HD Plus IPS LCD पैनल के साथ आपको टेकनो डिस्पले दे रहा है जबकि सैमसंग आपको 6.6 इंच की Full HD Plus PLS LCD पैनल के साथ डिस्पले दे रहा है तो डिस्पले के मामले में Full HD Plus डिस्पले आपको सैमसंग में मिलेगी दोनों का aspect ratio 20 to 9 screen resolution 720 x 1600 पिक्सल और 1080 x 2408 पिक्सल पिक्सल density 263 PPI और 450 PPI की दीगी है height को देखे दोनों smartphone की तो 165.42 mm की Tecno में 167.7 mm की Samsung में मिलती है thickness 7.82 mm और Samsung की 9.1 mm तो काफी मोटा smartphone है चलिए इस weight meter में इनका weight भी चक कर लेते हैं ये Tecno का smartphone है और इसका weight निकल के आता है 189 gram और Samsung का देखते हैं कितना निकल के आता है 200 gram दोस्तों काफी भारी रखा है Samsung ने ये smartphone मुझे लगा यहाँ पर 6000 mm की बैटरी होती है तो हम मान भी सकते दोनों smartphone Android 14 पे रन कर रहे हैं और Samsung में आपको 15 और 16 का update भी दिया जाएगा और 4 साल के security update भी दिये जाएंगे लेकिन जो chipset है वो आपको Tecno Pop 9 में MediaTek Dimensity 6300 का मिलता है जो based है 6NM के fabrication पर Mali G57 के graphic मिलते हैं वहीं पर Samsung Galaxy A14 5Z में Samsung का खुद का chipset Samsung Exynos 1330 का दिया गया है ये based है 5NM के fabrication पर जितना कम nanometer रहेगा phone उतना smooth और fast आपका चलेगा battery backup भी उतना अच्छा मिलेगा Mali G68 के graphic इसमें दिये गये हैं बाकी दोनों waste variant हैं तो 4GV RAM मिलेगी LPDDR4X की और 64GV का storage दिया गया है आप चाओ तो expendable memory को 1TB तक भी बढ़ा सकते हैं अब लास्ट में एक नजर दोनों smartphone के camera पर डालते हैं जूमिंग देखते हैं दोस्तों तो यहाँ 10X और Tecno में भी 10X और अब आपको 10X zoom quality दिखाते हैं दोनों smartphone की तो 10X zoom quality भी ज्यादा better आपको Samsung के camera से ही देखने को मिलती है अगर आप video suit करते हो तो दोनों smartphone से आप Full HD और SD में recording कर पाओगे और Tecno यहाँ पर आगे निकल गया यह 2K में भी video recording कर लेगा और साथी 1080p और 720p में 60fps का support भी मिल रहा है जबकि Samsung में आपको सिर्फ और सिर्फ 30fps का support मिल रहा है Full HD और SD में और यह हैं दोनों smartphone के front selfie camera selfie camera में भी winner Samsung ही निकल के आता है दोस्तों अच्छी क्लेटी Samsung का camera दे रहा है Tecno के सामने यहाँ पर आप अंतर साब साब देख सकते हैं वैसे तो अपनी अपनी पसंद होती है लेकिन देख सकते हैं यहाँ पर Samsung का camera ज़्यादा क्लेटी के साथ आ रहा है दोस्तों overall देखा जाए तो दोनों ही smartphone अपनी अपनी विसेश खूबियों के साथ आते हैं कुछ खूबियां देखा जाए तो Tecno में बढ़िया है कुछ यहाँ पर Samsung Galaxy A14 5Z में बढ़िया है लेकिन बात की जाए पर्चेस करने की तो Samsung आपको बेटर smartphone मिल रहा है दोस्तों टेकनो इसके सामने काफी फीका लग रहा है आप सोच रहे होंगे पंच होल डिस्पले तो इसमें मिल रही है 120 Hz का रिफ्रेस रेट इसमें दिया गया है लेकिन Full HD Plus डिस्पले नहीं दी टेकनो कमपनी ने और टेकनो कमपनी इतना ट्रस्टेबल ब्रांड मुझे नहीं लगा Samsung के सामने आप mobile purchase कर लोगे और कुछ दिन बात इसका charging jack में problem आ जाता है कभी speaker में problem आ जाता है कभी इनकी display जल्दी खराब हो जाती है और इनका charger तो बहुत जल्दी खराब हो जाता है उपर से smartphone lag करता है दोस्तों चाहे कितिनी भी guarantee दे टेक्नो कंपनी लेकिन lag इसू तो आएंगे आएंगे जबकि Samsung ने काफी बढ़िया इंप्रूमेंट किया है और यह मेंगा स्मार्टफॉन है 15-16 अजार रुपे की range का स्मार्टफॉन आज की टाइम अगर आपको 9,000 रुपे में मिल रहा है तो दोस्तों एक बैटर स्मार्टफॉन आपके लिए यह हो सकता है चार्जर तो आपको दोनों स्मार्टफॉन में अलग से पर्चेस करने पड़ेंगे यहां Full HD फ्लस डिस्प्ले मिल रही है प्लस आपको कैमरा भी इसी का बैटर मिल रहा है और उपर से 4 साल के सिक्यूर्टी अपडेट और 2 मेजर OS अपडेट देने का वादा किया है सैमसंग कमपनी ने तो मुझे यहां पर प्रस्टनली सैमसंग ही बढ़िया लगा अब आप सोच रहे होंगे यह टेक्नो की इतनी बुराई क्यों कर रहा है दोस्तो क्या पता इससे सैमसंग से पैसा मिला होगा तो हम तो सेलर है दोस्तो हमें experience है इस बात का कि कौन से स्मार्टफॉन में कब कौन सी problem आ जाती है और यहां पर हम किसी भी ब्रांड का प्रोमोसर नहीं करते हम मुबैल खुद फर्चेस करते हैं और खुदी आपके लिए unboxing प्लस comparison वीडियो जिससे आपका ही benefit होगा दोस्तो आपको मुबैल फर्चेस करने में काफी आसानी हो जाएगी कि कौन सा स्मार्टफॉन हमारे लिए better है आजकल दिवाली सेल चल रही है दोस्तो तो मुबैल के price जो है काफी ज़्यादा ड्रॉप हो रहे हैं और आपके लिए काफी बड़िया फाइदा है एक नया स्मार्टफॉन पर्चेस करने का बाकी अगर आपको 5G ही स्मार्टफॉन लेना है नॉर्मल यूज के लिए अगर आप ज़्यादा हेवी गेमिंग नहीं करते हो तो ये दोनों स्मार्टफॉन आपके लिए अच्छी च्वाइस हो सकते हैं टेक्नो का स्मार्टफॉन साड़े 8000 रुपे से नीचे आता है तब ही purchase कीजिए नहीं तो bank offer हरको ही थोड़ी की use कर पाता दोस्तों और किसी के पास कार्ड नहीं होता किसी किजी को COD पर भी मंगाना पड़ता है स्मार्टफॉन और उसको तो महेंगा पड़ गया ये 9000 रुपे का और जिसके पार्ट कार्ड है वो 8000 रुपे में purchase करेगा तो यह तो यह तो यहाँ पर नायन साप्री हो जाएगी दोस्तों तो जब आपको दिखे ये सस्ता तब ही purchase कीजिए अधरवाइस सैमसंग तो आपको 8999 रुपे में COD पर भी मिल रहा है बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है वो आप हमें कमेंट बॉक्स मताइए इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफॉन आपको बढ़िया लगा I hope वीडियो आपके लिए helpful रही होगी दोस्तों तो चैनल को subscribe वीडियो को like जरूर कर दीजिए ऐसी वीडियो रिगुलर आपके लिए हम यापन लाते रहते हैं